नमस्ते, अभिवादन आपका, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Happy Investors में। दोस्तों जहां पर आपको मिलते हैं छोटे-छोटे वीडियोस में बड़े-बड़े मल्टी बैगर्स। आज दोस्तों सवाल जवाब की सीरीज़ में, यानी कि ऑडियंस के सवाल और हमारे जवाब की सीरीज़ में बात करेंगे। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट कमेंट आया है, कौन सा है, बहुत ही चर्चित स्टॉक है बीसीजी ग्रुप। तो सबसे पहले तो हमारे ये जो सब्सक्राइबर है जिनका account name heaven of sky के नाम से बहुत ही बढ़िया अकाउंट नेम रखा है इन्होंने अपनी म्यूज़िक की चैनल का, और बहुत ही अच्छा उन्होंने हमें कमेंट दिया है, जो कि मैं काफ़ी लंबे अरसे से इस स्टॉक को कवर भी करता आ रहा हूँ। हर एक प्राइस पर ऑलमोस्ट मैंने वीडियो बनाने की कोशिश की है। और बीसीजी यानी कि ब्राइटकॉम ग्रुप शेयर का latest news स्टॉक के ऊपर इन्होंने कमेंट किया है कि मुझे इस स्टॉक के ऊपर वीडियो बनाना है। तो चलिए आज दोस्तों बिना देर करते हुए बात करेंगे ब्राइटकॉम ग्रुप के शेयर प्राइस की और क्या आगे हमारी स्ट्रेटजी रहेगी स्टॉक के अंदर। चलिए स्वागत करता हूं आप सभी का ब्राइटकॉम ग्रुप के चार्ट पर। यहां पर वन डे की कैंडल मैंने ओपन करके रखी है। टेक्निकली इस स्टॉक को अभी फ़िलहाल डिस्कस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों, मैं आपको समझाता हूं। टेक्निकली स्टॉक उन लोगों को, टेक्निकली जो इंडिकेटर्स होते हैं, टेक्निकल इंडिकेटर्स होते हैं, वो इस टाइप के स्टॉक में दोस्तों ज़्यादा आपको फ़ायदा नहीं करेंगे। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों ये काफ़ी मैनिपुलेटेड और वॉलेटाइल स्टॉक होते हैं, जो पेनी स्टॉक्स होते हैं वो। अब हालांकि अभी ये कोई penny stock रहा नहीं है, ये एक स्मॉल कैप कंपनी हो चुकी है। और पहले के ज़माने में, यानी कि थोड़ा पहला ज़माना, यानी कि थोड़े महीनों पहले, थोड़े कुछ महीनों पहले ये स्टॉक penny stock हुआ करता था और उसी स्पीड से, penny stock की स्पीड से ये ऊपर की तरफ गया। कंपनी ने बोनस अनाउंस किया, एक बार नहीं दो बार अनाउंस किया। बोनस की जो राशि है, धन राशि है, बोनस के जो शेयर्स हैं वो आपके अकाउंट में आ चुके होंगे। मेरे अकाउंट में तो आ गए, तो I hope आप सबके अकाउंट में भी आ गए होंगे। अगर नहीं आए हैं तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हो सकता है आपके कुछ दिन बाद आ जाए, लेकिन मेरे अकाउंट में पर्सनली जो शेयर्स बोनस आने वाला था वो आ चुका है। और उसके बाद भारी गिरावट देखने को मिली है स्टॉक के अंदर, सेल ऑफ देखने को मिला है हमें। और क्या हुआ है, क्यों ऐसा हो रहा है, सब कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। यहाँ पर मैं आपको अगर बताऊँ तो देखिए, यहाँ पर स्टॉक ने ये वाला जो इसका सपोर्ट है, यहाँ पर, यहाँ पर इसने फिफ्टी टू रुपीज़ तक में एक बार बाउंस बैक किया था, ठीक है। तो अब यहाँ से एक सिंपल सिंपल बात है कि अगर स्टॉक फिफ्टी टू रुपीज़ का इसका एक अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट बन करके आ रहा है, अगर फिफ्टी टू रुपीज़ से इसने बाउंस बैक नहीं किया तो थोड़ा सा पैनिक क्रिएट हो सकता है, तो थोड़ा सा चिंताजनक सिचुएशन हो सकती है। क्यों? क्योंकि फिर ये स्टॉक दोस्तों वापस के पता नहीं कहाँ पर रुकेगा, वापस से फिफ्टी रुपीज़ पर हो सकता है ये रुक जाए, फिफ्टी रुपीज़ से बाउंस बैक कर जाए। लेकिन अगर फिफ्टी रुपीज़ से ये स्टॉक नीचे गया तो फिर थोड़ा सा हमें दिक्कत दे सकता है। बाकी moving average, R S I indicator, ये सारे जो टेक्निकल बड़े बड़े इंडिकेटर्स हैं छोटे मोटे ही है, सीखेंगे तो सब कुछ आ जाएगा। लेकिन जो भी ये इंडिकेटर्स है इस पर हम अभी इतना वर्कआउट नहीं करेंगे, सिर्फ रेजिस्टेंस और सपोर्ट के ऊपर ही हम डील करेंगे। क्यों? क्योंकि ये स्टॉक अभी दोस्तों काफ़ी वॉलेटाइल है, हमें इसकी जो एक एक्चुअल ट्रेडिंग पैटर्न है वो अभी फ़िलहाल नहीं मिली है, क्योंकि स्टॉक एकदम से ऊपर गया है, फिर प्रॉफिट बुकिंग आया है, फिर वापस से ऊपर गया है, फिर नीचे आ गया है। तो जब तक कोई मामला सेटल नहीं हो जाता, जब तक कोई स्टॉक एक अच्छे खासे यूनिफॉर्म मैनर में ट्रेड करना शुरू नहीं कर देता है, तब तक हम उसके अंदर टेक्निकल इंडिकेटर्स ना अप्लाई करें तो ठीक रहेगा। बाकी दोस्तों स्टॉक के अंदर फंडामेंटली ठीक ठाक स्टॉक है, अच्छा स्टॉक है, कोई दिक्कत वाली ऐसी बात अभी हुई नहीं है। आईटी सेक्टर में डील करने वाला स्टॉक है, डिजिटल एडवर्टाइजमेंट के सेक्टर में काम करने वाली कंपनी है और हाल ही में इनका पी रेशियो भी अगर देखें तो पी रेशियो भी काफ़ी अच्छा है, बैलेंस्ड पी रेशियो है और बोनस भी अब कंपनी देती आ रही है, लगातार बोनस देती है शेयर होल्डर्स को। तो थोड़ा सा कोई दिक्कत वाला अभी फ़िलहाल मुझे बात नहीं लगता है। हाँ, ये थोड़ा ए एस एम लिस्ट वाला थोड़ा सा दिक्कत वाला चीज़ होता है, लेकिन फिर भी कंपनी के रिजल्ट्स के अंदर हमें कोई ऐसी डेंट या फिर बैलेंस शीट में कोई ऐसा नेगेटिव पॉइंट दिखाई नहीं दे रहा है। डेट फ्री कंपनी है, तो आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए अगर चाहे तो हैंड होल्ड कर सकते हैं। उतना पैसा मैंने आपको पहले कई सारे वीडियोस में बता दिया है। यहाँ पर बोला था मैंने आपको बेचने को, प्रॉफिट बुकिंग करने को, कर लिया होगा आई होपफुली। यहाँ पर भी आपको प्रॉफिट बुकिंग करने को बोला था कि अब यहाँ पर इतना ऊपर स्टॉक आ चुका है तो अब थोड़ा सा सेल आउट कर दीजिए, आप कोई दिक्कत ना आए तो। तो उन्होंने जिन्होंने सेल आउट कर दिया होगा उनके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि उनका उतना पैसा तो वापस आ गया जितना उन्होंने इन्वेस्ट किया था। बाकी का पैसा अगर आप चाहें तो रख सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, और या फिर आप चाहे तो बेच भी सकते हैं। जब तक कोई प्राइस वॉलेटिलिटी कम नहीं हो जाती मार्केट में से, तब तक वेट कर सकते हैं और थोड़ा-थोड़ा करके वापस से इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। आई होप आपको मेरा ये वीडियो समझ आया होगा। पाँच मिनट के अंदर अंदर वीडियो ख़त्म किया है। ऐसे ही छोटे वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। अगर आपको हमारी वीडियोस में से कुछ सीखने को मिल रहा हो, कुछ नया और भी जानने की कोशिश आप करना चाहते हो, अपने आप को Stockmarket में ट्रेड करने के लिए, Stockmarket में इन्वेस्ट करने के लिए कैपेबल बनाना चाहते हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना कर चाहे तो कर सकते हैं। मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।